हेलो, मैं हूं Akanksha from Global Teachers Academy. आज हम बात करेंगे DSSSB के pgt के history सिलेबस के बारे में। जो हमारा एग्जाम पैटर्न है, अगर हम उस पर बात करें तो ये दो टू पार्ट्स में डिवाइड है। पार्ट ए में हम हंड्रेड क्वेश्चन करेंगे हंड्रेड मार्क्स के लिए और पार्ट टू में हम टू हंड्रेड क्वेश्चन करेंगे टू हंड्रेड मार्क्स के लिए। तो हम अब बात करते हैं कि जो टू हंड्रेड मार्क्स है उसमें नेगेटिव मार्किंग का भी हमें ध्यान रखना है। अब जो हमारा सिलेबस है history का वो टू पार्ट्स में डिवाइड है, एक है इंडियन history और एक है वर्ल्ड history. इंडियन history हमारी थ्री पार्ट्स में डिवाइड है, ancient Indian history, medieval Indian history और मॉडर्न इंडियन history. और जो वर्ल्ड history है उसके अलग से कुछ टॉपिक्स दे रखे हैं। अगर हम बात करें कि जो इंडियन history है उसमें एंशिएंट से रिलेटेड जो टॉपिक दे रखे हैं वो हमें दे रखे हैं इंडस सिविलाइजेशन और महाजनपदा, मगध, मौर्य, गुप्ता, ये सारे। फिर हम मेडिवल की बात करें तो मेडिवल में हमें दिल्ली सल्तनत का काल और दे रखा है मुगल्स और शिवाजी, और उसके बाद में मॉडर्न दे दिया है सीधा। तो मॉडर्न में 1857 का रिवॉल्ट हमें दे रखा है और 1930, 1917 से जो 1947 का गांधी एरा है वो हमें पूरा पढ़ना है, वो सारा उसमें दे रखा है। उसके अलावा हमें देखना है कि जो भारत का विभाजन हो जाता है उसके बाद में कैसी कंडीशंस थी, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड क्या-क्या विशेषताएं थी और कैसे हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का निर्माण हुआ, वहां तक की सारी चीजें हमारे ट्रिपल एस बी के सिलेबस में दे रखी है। अब हम अगर बात करते हैं वर्ल्ड history की, तो वर्ल्ड history में हमें पुनर्जागरण पढ़ना है, फिर उसके बाद में हमें औद्योगिक क्रांति पढ़नी है। उसके अलावा हमें देखना है कि जो अमेरिका में युद्ध, अमेरिका से रिलेटेड जो हमारा आ, वो जो युद्ध हुए थे, दो विश्व युद्ध हुए थे, उनके बारे में हम बात करेंगे। साथ ही हम चाइना और जापान का जो है वो भी इतिहास इसमें देखेंगे। तो ये सारी चीजें हमें कवर करनी है। इसके लिए हमें सिर्फ केवल बुक्स पे डिपेंडेंट नहीं रहना है, बुक्स के साथ साथ हमें अपने पर्सनल नोट्स क्रिएट करने हैं ताकि एंड मोमेंट पे जब एग्जाम आ जाता है, जब एग्जाम के पंद्रह बीस दिन बचते हैं, तब हम उसे कंप्लीट कर सकें। Thank you.